प्लीज सब्सक्राइब और डोंट फर्गेट प्रेस अग्वाइद फिर्ट एंग करार देने में क्या चुनाओ आयोग ने जल्दबाजी दिखाई यह सवाल जिस पर मुद्दे पे तमाम सारे लोग आज यहां पर मौजूद किनाट प्लेस में एक बार फिर भाया जी कहिन में आपका स्वागत है बातचीत के सिल्सले को आगे जोड़े के लेकिन मैं बता दूँ एक सज्जन हमारे साथ जम्मू से मौजूद है जो आएवे हैं और उनको कुछ जो शेलिंग होती है उसको बावात एक बात कहनी है लेकिन मैं इससे पहले जाओने मुद्दे पर मैं रहूंगा और हमारे साथ प्रेणा सिंग कॉंग्रेस से और अफदेश कुमार बरिश्पत्रकार मौजूद है जिन्हों ने भ्रेक से पहले नहीं बोड़ता अफदेश जी मैं आपको खड़ा करना चाहूंगा सवाल यह था कि उसके बाद डिवेड ओपन हो जाएगी लेकिन जिस तरह के सब्सक्राइब हो रहा है चुनाओ नहीं कि यह थी आपके पास वरी तो क्या लोगों की जो आकांज्वायन थी वह कहीं न कहीं कुछ लगता है उसमें चोड राधाना आई है केजरीबाल पैदा हो जाएगा ये भाय होना सोभाविक है क्योंकि अर्विन केजरीबाल का जो सबसे बरा योगदान इस देश में रहा कि लोगों का आंदोलनों से लगभग विश्वास उठ गया सबसे बरा धक्का ये लगा है देश में कि अंदोलन के बाद फिर ऐसे लोग पैदा हो जाएंगे जो कहेंगे कि हमको सत्ता में नहीं आना है और फिर सत्ता में भी आएंगे तो कहेंगे कुछ और करेंगे कुछ लेकिन इस पर लंबी बात हो जाएगी जो मैं कहना चाह रहा हूँ ज़िए कि आज के फैसले के बारे में कुछ बाते देश को समझनी चाहिए इसी दिल्ली उचन्यायले ने 8 सितंबर 2016 को कहा था कि ये कई संसदिय सचीवों के नियुक्ति जो है ये औसम बैधानिक है गलत तरीके सीयक किया गया और उनकी नियुक्ति को रद कर दिया था ये बात देश को नहीं भूलना चाहिए और आज जो फैसला है वो इस पर नहीं है कि ये इनका अरविंद केजरिबाल की जो एककईस लोगों की नियुक्ति का फैसला था यह सही था या गलत था इस पर भी नहीं है कि यह लाव का पद ले रहे हैं या नहीं ले रहे हैं केवल इस पर था कि क्या चुनाव आयोग ने ठीक से सुन करके सही तरीके से सुनवाई करके प्रॉपर बे में न्याय किया है या नहीं किया है हमारे यहां न्याय पालिका के सिध्धान्त है कि कोई एक दोसी बच जाए ये तो ठीक है लेकिन किसी निर्दोस को सजा नहीं मिलनी चाहिए तो इस सिद्धान पर आज का फैसला है चुनावायों को केवल दुबारा सुनवाई करने की है मैं तीन बाते कहना चाहर हूँ देखिए 13 मार्च 2015 को इन सब की न्यूक्ती हुई थी उसके बाद परसान जी ने क्याज का डाली थी ये क्याज का हाई कोट में गई थी उस याज का पर सुनवाई सुरू हुई उसके बाद 23 जून 2015 को बजापता दिल्ली बिधान स्वाह में एक बिध्यक लाया गया उसको पाडित करके रासावां भेज दिया गया क्योंकि ये भाय हो गया कि ये डिस्क्वालिफाई नहीं हो क्योंकि 1997 में दिल्ली के कानून के अनुसार दो ही पद यहाँ लाप के पद के बाहर था एक हादी गराम अद्योक के अध्यक्स का एक महिला आयोक के अध्यक्स का उसके बाद 2006 में शिला दिक्षित ने नौ पदों को उससे बाहर किया इसके अलावे जो भी नियुकती होगी वो लाप के पत के दाएरे में आएगी सब्सक्राइब करते यह बात तो हम इसके जो थे सचिप के जो पदी नहीं बचे उन पर एक्षन कमिशन सुनभाई कि कि कर रहा है हाई कोट ने वो पद ही खतम कर दिये पद ही नहीं यह खतम हो गए उस पर आप सुनभाई कर रहे हैं यह बात हम रखते वहां पर उसका मोगा ही नहीं नहीं कि उसके बाद का करना है हाई कोट ने एक लिम्टेड इसू इसू पर खाली आज का जज्जमेंट दिया है कि जो प्रॉपर सुनभाई नहीं दी गई उनके विधायकों का तर्क था कि नियुच्वल जेस्टिस का पालन नहीं किया गया तो उनको सुनभाई का दुबारा मौका दिया जाना चाहिए उस क्राउंट पर वापस भेजाए ओफिस अप्रॉफिट का कुश्चन अभी भी है ओफिस अप्रॉफिट का कुश्चन का जो डिक्सन हाई कोट के पास नहीं है उसे चुनाव आएग और रास्पती जी को देखना है वह मामला भी चलेगा तो इसमें कोई बहुत ज्यादा अखुस होने की बात नहीं है जैसे टेंप्रेरी रिलीव है चुनावा एक चाहेगा तो दो दिन तीन दिन या कोई भी एक कंटिनियोस हीरिंग करके एक हपते में भी दुबारा हीरिंग के बुलाएगा दुबारा आपका देखिए आम आदमी पार्टी पूरी तरीके से जन कर नहीं करा है इन्होंने लाप के पद पे ये थे और लाप का पद का इन्होंने फाइदा उठाया है जिसकी जो भी सम्विधान के हिसाब से सजा इनको मिलनी होगी वो जरूर मिलेगी यह सिर्फ टेंप्रेरी रिलीव है और अभी किसी बाही ने कहा कि इस आंदोलन से जो दूबारा चुनाव में चले जाने की आपका तो नैटिक आप तो नहीं तो नटिक सोनिया गांदी जी पर जब सिमिलर लगे तो सोनिया जी ने रिजाइन करके दुबारा इलेक्शन में गई ती ये नंतिकता होती है जो केजरिवाल जी सत्ता का लोब करके और जो इनके वि दिल्ली की लोग डिसाइड करेंगे और खुराना जी का भी डर जायज है उनकी पिछी बार 32 तीन रह गई और अब यह बाकी सब दिल्ली की जनता वोट करती है यहां बहस होती है दिल्ली की जनता पर छोड़ने के जरीवाद और चाहिए नहीं चाहिए तो चुनाओ करालो भाई क्या दिक्कत है 20 सीट है भाजपा वाले भी लड़ने आप भी लड़ने और कॉंग्रेस वाले भी लड़ने दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा गलत तो हुआ था ठीक मैं मैं आजय उपाद्याई जी को कहूंगा कि यह प्रोफेसर हैं देखें राजनितिक दलों की लड़ाईयां लड़ाईयां होती रहें लेकिन संस्थाओं को संब्यधानिक संस्थाओं पर इस दंग से प्रस्ट उठाना यह यह हमलों के लिए उचित नहीं है फैसला कई व चुनावायोग की बात कर रहा हूँ एक दिन में यही डिसीजन होता है क्यों नहीं उनको दिया गया उनको मुट्वाद की और प्रथिक लोक्ते खूबी आप एगरी हो यह डिसेगो आपको सम्मान करना पड़ेगा चाहे आपको मन हो या नहीं लेकित मैं तो प्रफेसर हैं तूसरा तूसरा जिस परकार से आज जिस परकार से आज आम आदमी पार्टी दिवाली बना रही है ऐसा लगा रहा है को जंग जीत गई हो मुझे रहानी इस बात की हो आपको परशानी क्या हो रही है हमें को परशानी नहीं है हमें को परशानी नहीं है लेकिन लेकिन सवाल य कुछ कहना चाहते हैं दिल्ली की जनता यहां मायूस है अच्छा हमें तो नहीं लेकर ही मायूस कैसे लेकर हैं थोड़ी तेर पहले कह रहे थे आज मजा नहीं आ यहां आदमी पार्टी की जो यह जितने भी चीजें हैं वह आप यहां की जनता समझ गए हैं कि अब बुजा हुआ कार्टूस हो गए यह जनता कोई रूची नहीं ले रही है उत्तर प्रदेश में मज़ा आ रहा है बहुत है बहुत जल्दी अब जैसे जैसे आप तुनाव के प्रदेश नजदी एक एक दिन बीटते जा रहे हैं तो एक एक दिन उनकी सांसे जो है धीरे हो रही है अगर चाहिए पहले की बात करें या आजादी के बाड़ा आजादी से पहले जो सत्याग्रा हुए भारत छोड़ों उससे भी कुछ प्लेस्मेंट्स निकल के आई जो परिवारवाद में बदल गया है और एक राजनीत की ऐसे विदूशक उभर के आए जिन्होंने देश को गर्त में डाला और उसके बाद अगर हम अन्ना अंदोलन 2011 में जो कि बड़े जोड सोर से किया था और उसमें पूरे देश ने एक तरफा होके एक तरफा होके उस आंदो जी जैसा नेता निकला और उसके बाद उन्होंने अपनी ब्यक्तिगत महत्वा कांछाओं को पूरा करने के लिए दिल्ली के साथ देश के साथ जो खेल खेला जो भी वो देश का एक दुरभाग है अब माओं का विश्वास जो है या बेटों का माई अपने बेटों को नही चले आगे बढ़े लेकिन इस आंदोलन से कोई ऐसी ब्यक्ति कोई ऐसी संसा निकल करना है जो अपने ब्यक्तिगत महत्वा कांछाओं को पूरी क्या नाम है आपका साथ मेरा नाम लक्ष्मिकान चतुरवेदी पुनी चतुरवेदी है मैं शायर हूं लेखक हूं कभी हूं अच्छा विशिलेशन किया है कि कोई माँ आपने बच्चे को अंदोलन में नहीं बेढ़ेगी यह बात इन्होंने कही और यह गौरतलब बात हैं बाई जया है पीचे गड़े में जी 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 मैं कहना चाहता हूं कि पहले जो अंदोलन होता वो समाज के लिए होता था देश केजरिवाल जी ने सत्ता की बूख को इतना दिखाया को दिल्ली की जनता आज तक बूगत रही है वह आज तक बूगत रही है अपने मुझे बताइए आप लोगों को जूटे वाइदे जूटे सपने सब्सक्राइब दिखाके सब्सक्राइब जूटे वाइदे नहीं कर दी वासा क्या वाद है पुछे पंद्र लाग रुपिया खाते मां गए हैं पंद्र लाग रुपिया खाते मां गए कि मैंने कहा कि जीशी सब्सक्राइब को को हटाया है बिश्ची तरुपिश सब्सक्राइब अब सब्सक्राइब आज तक तो अलग परिवार के लेकिन हीत साधन का जो कारिकम चलाएंगे तो यही निकलेंगे अगर एक सिक्षा मंदरी के साथ एक बिधायक में किसी स्कूल का दौरा करने जा रहा है और बहुत महां के स्कूल की प्रॉब्लम आके बता रहा है कि स्कूल में टॉलेट साफ नहीं हो रह ता है एक बिधायक असपटल में जाके देखता है कि हॉस्पिटल में बैट ठीक बैट में मरीज ठीक है या नहीं है हरीसी आपके वीचमनी बबड निकल के क्या कि ति है तो आफ की बात कर दीजिये ति उस पर आओंगा सुप्रीम कोट के चार टॉप आपके जच्छन निक लिए मैं एक पत्रकार के अलाबा एक भारत की जन एक भारत के नागडिक के नाते कहना चाहता हूँ एक से जवाब देखिया है उससे जो देश में धक्का पहुचा है देखिए मक्के के रोटी और सरसों का साग पहले गरीबों के भोजन था लेकिन जब से फाइब स्टार ने सामत हूँ और साथ ही साथ ये भी देखने की बात है कि जो लोग अर्विंद के रिवाल के साथ अंदोलन में थे उसमें से कितने लोग आज साथ है और है नहीं तो क्यों नहीं है यह सवाल अब पुचा जाएगा बताता हूँ ठीक है दिल्ली में सरसर सीटाई 2015 में ठीक है 2015 2015 में डिली की जंता ने चिताने चेथा के भे? तो दिली की जंता कि प्रतिशत लगातार गिरा और अगर ये इसा तरीके जिशा. अब बड़े नहीं करें इन्हों नहीं कहा था कि हम बंगला नहीं लेंगे गाड़ी नहीं लेंगे याद करिंए पहला दिन मेट्रों पर सफ़र किया था आज बड़ी बड़ी चाहँ से करेंगे अपाफी कि यह भी तो पुछिय निमें जब येता हों तक सकते हो और नेता के क जिसका दिल बड़ा होता है बहुत माफी मांगता है हर किसी के बसकी बात नहीं है और आज जब उन लोगों से माफी मांग रहे तो उनको देश को बताना चाहिए देश में दो बड़े बड़े वादे किये गए दो मायावी ब्यक्तित वाया एक ने कहा मैं डमरू लेकर आया हूं एक ने कहा मैं मदारी बन करके आपको खेलूंगा सिर्फ जनता की भावनाओं से खेला जनता के साथ जूटा वादा किया इन लोगों ने तो अन्ना को नहीं चोड़ा और एक ने राम भगवान राम पुर्शतम को नहीं चोड़ा इस देश में सिर्फ लोगों के भावनाओं का सोसन करके राजनीत हुई है सियासत हुई है गरीबों के गरीबों पर रोजगार पर जुआओं पर मजदूरों पर और किसानों पर अरे आप लोग तो इ कि अपने बच्चों को आंदोलन में भेजने से लोग डरते हैं आंदोलन के नाप में जूठा 67 सीट का रहे ने लोग आयुक तो इस देश में कम से कम दिली में लाते लोग पाल की तो यह लोग भूली गए लोग पाल की तो बात नहीं बुल गए आज भी आ जाते लोग जुटे वे हैं देख रहे हैं कि क्या हो रहा है उगलिया हाथ हवा में है कि मेरा नंबर कब आएगा पहस को एक बार फिर से आगे बढ़ाते वे लेकिन जो सवाल आज हमने पूछा था वो यह आम आदमी पार्टी के 20 विधाई को पायोग करार देने में क्या चुनाओ आयोग ने जल्ले बाजी दिखाई यह सवाल मने प्रोग्राम से पहले पूछा था जिसका जवाब के लिए लोगों ने अपने कोट कास किया है तेकि ना मैं आप से पूछूग है किस जगहाँ पर है तो अपने लिए भी एक बार जन्मत करवा लेकि हम कहां है किस जगहाँ है जनता ने संसर्ट सीट दिया था उनको थे जर्फ चाहते क्यों कि आपको देखने आये तो एक घंता सवा घंता से सब्सक्राइब क्या सब्सक्राइब सब्सक्राइब जब रहने वारे और इंहां इस दिल्ली में रहाता हौबक एक पर्टी कंसे का स्टेंट कर रही जब चली थी अप्ने जवानी पे मलब मामले बी जवानी आइं तो नि-वा इसलित सीब तो नहीं है लेकिन यह मतलब इस टाइम उसका कोई अस्तित्वाई नहीं नहीं यह तो आप ले जल्दवाजी में कह दिया है तो यह करते हैं दरना रखते हैं यह रखते कि पबिक ने साथ सपॉर्ट में न हो जाए किources आपको These लीلف यह थेन्गे हम आपको यह दिसpared है लेकिन आप आता है अब पास कुछ भी नहीं होता देने के लिए अध Meg tuk यह सवाल देखिए आप सवाल पूचा के लोगों ने विश्वास चिया था उसके बाद कोई पंजाब में इनका सत्ता बनाएंगे सब्सक्राइब कि अगर आप सुनिया उसके बाद कितने चुना हुए समय जमानते जब तुए इंक्लूडिंग दिल्ली की एमसीडी के अंदर भी नंबर तीन पर आया है इसलिए आहम आदमी पार्टी का जो एक बुल्बला था जो एक बहुत शक्स ने कहा था कि हम विश्वास करना हम भूल रहे हैं कि अर्विंद केजरिवाल के कैसे निकलेगा तो नहीं यह डर वाकिए है कि लोगों के साथ दोका किया उसने और तभी माफी मांग रहे हैं इस बास पर भी खुश है बीजेपी कि चुनाव नहीं हुए लेकर चुनाव हो जाते तो मुश् में इस देश के लोगों ने परचंड बहुमत दिया था और बड़े बड़े वादे 15 लाक देंगे राम मंदिर बनाएंगे तीन सो सत्तर धारा को खत्म करेंगे वहाँ टीडीपी से यहाँ पे वहाँ अतंकवादी संगठनों को समर्तक देने वालों से कास्मीर में सम्झोता राम मंदिर का कोई अबनाता नहीं के बाद 21 सरकार हमने बना दी उसके बाद कि लोगों के समर्तन नहीं यह यह लोगों का समर्तन कैसे होता है हम नहीं जोनों ही अपना आधार खोड़ चुकी है और दोनों ही एक दो पहला तेरह जो थे जो आधार ने बहुमत दिया केजरी वाल जी बहुत बड़े बढ़े वादे लेकर आए दिल्ली की जनता ने उस पर विश्वाथ कर आए वह मांगो के विश्वाय हमारे वावनाओं को ध्यान में रखते हों ने समर्तन दिया कि शायद जिन वादों को लेकर आए शायद उन्हें पूरा कर दें मगर अब तो केजरी वाल जी और भाजपा दोनों एक ही सिख्ये के दो पहलों नजल आते हैं करें देखिये गरतीक जी长ie सिख्या बंए इसको ध्यान रखना चाहिए बाजपा और कॉंग्रेस ने उसके बार अभी तक दिल्ली में केज़रीबैल को जो केजरीबाल है उनकी भासा में मुकाबला करने का माद्ड़ा नहीं दिखाया है ये भी सच है भले MCD में बहुमत मिल जाए लेकिन मैं जो कहना चाहरा हूँ एक दूसरी बाद कि केजरी बाल को अगले चुनाओं में जीत मिलती है नहीं मिलती है या उनको बहुमत भी मिल जाए उससे जो देश को धक्का पहुचा है केजरी बाल को के चेहरे से केजरी बाल के और देश में एक माहौल पैदा किया था उससे जो धक्का पहुचा है जो विश्वास को धक्का पहुचा है जन अंदोलों के परती उसकी भड़पाई नहीं हो सकती है और यह सवाल बना रहेगा हमेसा और यह बात यह आप समझिए कि यह एक ब्यक्ति जो सरसर सीटों को लेकर क्यों बनाने पड़ते हैं इसलिए बनाने पड़ते हैं कि कहीं हमारे भी खिलाफ लोग खरे ना हो जाए अगर इतना भी विश्वास नहीं है तो फिर ऐसे व्यक्ति को या इस परकार को हमारे आपके जैसे लोग में अदेश जीने बहुत अच्छी बात कही है कि जिस विश स्वास पर अर्बिंद के जिरिवाल नहीं खड़ा हुए हैं उतरे हैं और यही विश्वास इस देश की जनता ने एक प्रधान मंत्री से भी किया था गरीबों की आवाज असंगठीत मजदूरों की आवाज महिलाओं की आवाज युवाओं की आवाज रोजगार की बात ब पूरा कि जिए देश में जरूरी है नौजवान आपके साथ होगा लेकिन करना पड़ेगा बिना विकास के बाइया पूछते हैं जो बिकालब कोन है दिल्ली की जनता ने के जीवाल जी पर जो विस्वास किया था वो पूरा विस्वास इनों ने तोड़ दिया जाए तीन सालों में कहीं कोई काम नहीं हुआ आज भी लोग सीला दिख्षी को याद करते हैं जो काम हुआ आज नहीं तो पानी की समस्षा स्वाथ हुए नहीं सड़की सोली ना बिजली कि तुमाम तरें बुद्दे तमाम ठाड़ी बातें लेकिन जनता के बीच में आज अबी बस्ते फितनास